हाय डियर फ्रेंड, आप सभी देख रहे हैं Soil Maechanics और Soil Maechanics का ये लेक्चर नंबर 11 है और लेक्चर नंबर 11 में हम बात करने वाले हैं कुछ क्वेश्चंस और कुछ डेरिवेशंस। ठीक है, कुछ क्वेश्चन जैसे मैंने प्रीवियस लेक्चर में बात किया था कि इसके डेरिवेशंस मैं बताऊंगा कि जो सहवाग है S E equal to W G कैसे डिराइव करते हैं वो भी इसी में मैं आगे बताऊंगा। पहले ये क्वेश्चन को करेंगे और क्वेश्चन से पहले मैं ये रिक्वेस्ट करूंगा कि अपने दोस्त मित्र को शेयर कर लो कि ताकि वो भी इसका बेनिफिट ले सकें। ठीक है, देखो टाइम से पहले कोई चीज़ कंप्लीट हो जाता ना तो बहुत अच्छा लगता है। अगर रिजल्ट फेल होने के बाद अगर यही चीज़ मिले और फिर बाद में ये हो कि काश मुझे ये लेक्चर पहले मिल गया होता तो मैं पास हो गया होता, तो कहीं ना कहीं पछतावा रह जाता है। तो मैं तो रिक्वेस्ट करूँगा आप अपने दोस्त अपने एक थोड़ा भले की काम तो कर सकते हो कि अपने दोस्त मित्र को शेयर कर लो। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। The percentage voids, देखो परसेंटेज वॉइड्स और परसेंटेज ऑफ एयर वॉइड्स में दोनों में बहुत डिफरेंट है। परसेंटेज ऑफ वॉइड मतलब वॉइड रेशियो, इतना याद रख लेना। Percentage of voids in a soil sample is 30% दिया है। देखो ये विंटर 2019 में, विंटर 2019 में ये क्वेश्चन पूछा है, यहाँ पर मैंने इंडिकेट किया है, लेकिन ये थोड़ा सा डिफरेंट है। विंटर 2019 में पूछा है ना, तो यहाँ पे जो ये वॉइड रेशियो के वैल्यू है ना, वहाँ 60% दिया है, वहाँ पे 60% दिया है। बाकी कॉन्सेप्ट यही है। ठीक है, ये कॉन्सेप्ट समझ लो, वो क्वेश्चन भी आप आसानी से सॉल्व कर लोगे। क्या दिया है, if maximum and minimum dry density of soil sample are 2 gram per CC. CC का मतलब पहले भी मैंने बताया था कि सीसी का मतलब सेंटीमीटर क्यूब है, सेंटीमीटर क्यूब, ये ध्यान देना। ठीक है, ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब डेंसिटी बता रहा है। और यहाँ पे देखो मिनिमम डेंसिटी बताया 1.5 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब रिस्पेक्टिवली बताया। ठीक है, determine density index, density index को डिटरमाइन करना है, ध्यान देना। Density when specific gravity of soil 2.4 दिया है, ध्यान देना 2.4 स्पेसिफिक ग्रेविटी यहाँ पे दिया है। नहीं दिया हो तो एवरेज ले लेना, 2.67 होता है एवरेज, ये वैल्यू लेके और सॉल्व कर लेना। स्पेसिफिक ग्रेविटी सॉइल की 2.67 एवरेज वैल्यू ये होती है, प्रीवियस भी लेक्चर्स में मैंने बताया है। तो चलिए सबसे पहले हम आ, काम करते हैं, वो क्या है कि उसकी गिवन डाटा को लिख लेते हैं। तो वॉइड रेशियो दिया है, वॉइड रेशियो को मैंने लिख लिया, ई इक्वल टू 30% मतलब 0.30 वैल्यू होगी। और जो इसके जी टी यू में जो क्वेश्चन पूछा है विंटर 2019 का पेपर दो देखो, उसमें ये क्वेश्चन पूछा है, बस सिर्फ फ़र्क किया है कि जो वॉइड रेशियो है वहाँ पे 60% है और यहाँ पर मैंने 30% लेके किया है, बस इतना ही फ़र्क है। फिर बाद में देखो रो डी मैक्सिमम, देखो dry density maximum 2 gram per centimetre cube और ड्राई डेंसिटी मिनिमम यहाँ पर लिख लिया है और जी की वैल्यू लिख लिया है। डेंसिटी इंडेक्स का फॉर्मूला यहाँ पर मैंने लिख के रखा है, ये प्रीवियस में नहीं बताया था, मैंने पहले ही बोला कि मैं क्वेश्चन करा रहा हूँ तो उसके साथ साथ मैं कुछ जो नहीं बताया है वो भी यहाँ पर बता दूंगा। डेंसिटी इंडेक्स यहाँ पे देख सकते हो, ये फॉर्मूला है ई मैक्सिमम, ठीक है, ई मैक्सिमम मतलब वॉइड रेशियो कितना मैक्सिमम हो सकता है, माइनस नेचुरल ई upon E maximum minus E minimum, ठीक है। इससे और भी कुछ कॉन्सेप्ट समझ में आएँगे, मैं आगे बताता हूँ, ठीक है। इससे और भी कुछ कॉन्सेप्ट समझ में आएँगे, आगे मैं बताता हूँ, ठीक है। तो देखो ये ड्राई डेंसिटी दिया हुआ है, मुझे तो ये वॉइड रेशियो चाहिए, ई मैक्सिमम और ई नेचुरल। देखो ई नेचुरल तो दिया हुआ है थर्टी परसेंट, ये तो है, लेकिन ई मैक्सिमम ई मिनिमम कैसे मिलेगा, वो मुझे ये ड्राई डेंसिटी के बेस पे मिलेगा। मैं आगे यहाँ पर करके बताया हूँ। इस कॉन्सेप्ट का यूज करके आप आसानी से ई मैक्सिमम और ई मिनिमम फाइंड आउट कर सकते हैं। देखिए कैसे फाइंड आउट किया है, आपको ये फॉर्मूला पता था, रो डी इक्वल टू, यहाँ पर मैं लिख रहा हूँ rho D equal to G into rho W upon one plus E, ठीक है। अगर ये मैक्सिमम लेता हूँ, ध्यान देना, ये मैक्सिमम, ये मैक्सिमम कब होगा, जब ये नीचे की वैल्यू मिनिमम होगी तभी होगा। ध्यान देना, ये मैक्सिमम कब होगा, ये ड्राई डेंसिटी मैक्सिमम कब होगा, जब इन्वर्सली वाली वैल्यू मिनिमम होगी। अब मिनिमम होगी, अब मिनिमम कैसे होगी, जब ई मिनिमम होगा। तो यहाँ पर वही चीज़ मैंने यहाँ पर यूज किया है। यहाँ पर देख सकते हो कि dry density maximum equal to G into rho W upon one plus E minimum किया है, ठीक है, ई मिनिमम। फिर बाद में ये वाली जो है इसको क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करो, ये नीचे वाली वैल्यू ऊपर चली जाती है, इस तरफ का वैल्यू इधर आ जाता है। यहाँ पे वैल्यू सारे पुट कर दो, वैल्यू दिया ही है, जी की वैल्यू 2.4, रो डब्ल्यू की वैल्यू 1 क्योंकि ग्राम पर सेंटीमीटर क्यू में है, और फिर बाद में ये रो डी की वैल्यू 2 और माइनस वन। पहले इसको सॉल्व करो, पहले ये वाले पार्ट को सॉल्व करो, जितना आता है उसमें माइनस वन करो तो आपका ई मिनिमम निकल जाता है, ठीक है। इसी तरह E maximum dry density minimum लेते हो तो यहाँ पे ई मैक्सिमम होगा, और इसी तरह का कॉन्सेप्ट यूज करते हुए यहाँ पर आओगे, फिर बाद में ई मैक्सिमम यहाँ पर फाइंड आउट होके आ जाएगा। आपको ई मिनिमम भी मिल गया और ई मैक्सिमम मिल गया, ठीक है। ई मिनिमम 0.2 और ई मैक्सिमम 0.6। इस तरीके का कॉन्सेप्ट यूज करके आप फाइंड आउट कर सकते हो। देखो ध्यान में रखना, कुछ फॉर्मूले हैं जो बेसिक हैं, वो हर बार इसी से रिलेटेड क्वेश्चन पूछते हैं, ठीक है। तो आप ये देखते रहोगे, देखो ये क्वेश्चन इस प्रकार से आएगा। तो हमने क्या किया, सिंपल सा कुछ नहीं, आपको सिर्फ डेंसिटी इंडेक्स का फॉर्मूला याद रखना था, E maximum minus E natural upon E maximum minus E minimum, ठीक है। ई मैक्सिमम ई मिनिमम नहीं थे, नेचुरल ई थे, तो ई मैक्सिमम ई मिनिमम कैसे फाइंड आउट किया, ये चीज़ें मैंने यहाँ पर दिखा दिया। फिर बाद में यही वैल्यू पुट कर दो, ड्राई डेंसिटी, डेंसिटी इंडेक्स में ये वैल्यू पुट कर दो। डेंसिटी इंडेक्स का ये फॉर्मूला है, इस फॉर्मूले में मैंने वैल्यू पुट किया। देखो 0.60 माइनस 0.30, क्योंकि 30 क्या है, 0.30 क्या है, ये नेचुरल है, नेचुरल वॉइड रेशियो है। फिर बाद में ये वैल्यू पुट किए, इन वैल्यू को सॉल्व करो। देखो यहाँ पे 0.3 अपन 0.4 आया, इसका डिवाइड किया तो 0.75 आया और 100 से मल्टीप्लिकेशन किए तो परसेंटेज में आ गया, तो ड्राई डेंसिटी इंडेक्स 75% हो गया। इस तरीके का कॉन्सेप्ट यूज करके आप फाइंड आउट कर सकते हो। तो जैसा मैंने बोला था एक डेरिवेशन बताऊंगा, ठीक है, डेरिवेशंस एक और बताऊंगा, तो उसके पहले डेरिवेशन बताने से पहले I think मेरे ख्याल से नेक्स्ट लेक्चर में वो डेरिवेशन बता दूंगा। ये एक न्यूमेरिकल बता देता हूँ, फिर बाद में और नेक्स्ट वीडियो में मैं वो डेरिवेशन बता दूंगा। एक और क्वेश्चन कर लेते हैं, ठीक है, बहुत ही ईजी है, बहुत ही अच्छे कॉन्सेप्ट है। नेक्स्ट वीडियो में मैं डेरिवेशन बताऊंगा पक्का, ठीक है, नेक्स्ट वीडियो में पक्का मैं डेरिवेशन उसको बताऊंगा। तो ये वाला चीज़ें देख लो, ठीक है, क्या क्वेश्चन बोला है। A soil sample has 0.6 void ratio and 8% moisture content, ठीक है, a soil sample has 0.6 void ratio है एंड 8% मॉइस्चर कंटेंट है। If the sample, देखो मॉइस्चर कंटेंट 8% दिया है मतलब उसका वैल्यू कितनी हो जाएगी। देखो यहाँ पे, अ, गिवन डाटा भी लिखते जा रहा हूँ, देखो जो जो, अ, चीज़ें दिया है ना वो चीज़ें लिखते जाएं गिवन डाटा में। पहले तो वॉइड रेशियो 0.6 दिया वो लिख लिया, फिर उसके बाद से वाटर कंटेंट 8% था तो 100 से डिवाइड करोगे तो ये वैल्यू आ जाएगी। परसेंटेज में करने के लिए 100 से मल्टीप्लिकेशन करते हैं वैल्यू में, और फिर बाद में परसेंटेज हटाने के लिए 100 से डिवाइड कर दो तो वैल्यू है, ठीक है। कॉन्सेप्ट याद रखना। जी की वैल्यू देखो दिया है स्पेसिफिक ग्रेविटी सॉलिड की 2.6 दिया है। Calculate the following separately, porosity को अलग से फाइंड आउट करो, डिग्री ऑफ सेचुरेशन मतलब एस को, फिर सेचुरेटेड डेंसिटी और सबमर्ज डेंसिटी फाइंड आउट करनी है, ठीक है। तो चलिए वो one by one find out कर लेता हूँ मैं। पोरोसिटी का फॉर्मूला क्या होता है, अगर वॉइड रेशियो दिया है तो मैंने अभी, अ, इसके प्रीवियस लेक्चर में मैंने ये चीज़ें बताई हैं, ठीक है, प्रीवियस में कि पोरोसिटी का फॉर्मूला होता है void ratio upon one plus void ratio. इसमें वैल्यू पुट कर दो, ठीक है। इसमें वैल्यू देखो यहाँ पर जो वैल्यू मैंने पुट किया है ना, ये वाटर कंटेंट की वैल्यू पुट कर दिया है, तो थोड़ा यहाँ पे ये मिस्टेक है, ये आपने वैल्यू पुट करना है कितना, 0.6 अपॉन वन प्लस 0.6, ये वैल्यू पुट करना है, ठीक है। मैं कैलकुलेट करके बता देता हूँ यहाँ पर आंसर कितना आएगा, zero point six point six divide by one point six कर देंगे तो वैल्यू आ रही है, वैल्यू राइट है, ठीक है। पोरोसिटी की वैल्यू 0.375 ही आएगी, ठीक है, ये पॉइंट ध्यान में रखेंगे, ठीक है। यहाँ पे मैंने वाटर कंटेंट की वैल्यू लिख दिया था, तो ये पॉइंट ध्यान में रखेंगे, 0.6 होगा, ठीक है, वॉइड रेशियो की वैल्यू होगी 0.6, ये पॉइंट ध्यान में रखेंगे, ये थोड़ा सा मिस्टेक हो गया था। वैल्यू ये राइट है, पोरोसिटी की वैल्यू जो ये है ये राइट है, ठीक है। फिर बाद में डिग्री ऑफ सेचुरेशन की बात कर लेते हैं। डिग्री ऑफ सेचुरेशन की, तो डिग्री ऑफ सेचुरेशन की अगर मैं बात करूं तो सहवाग यूज करेंगे, क्योंकि मुझे एस नहीं है, बाकी ई भी है, डब्ल्यू भी है, जी भी है, तो ये वैल्यू यहाँ पर पुट की है, मुझे डिग्री ऑफ सेचुरेशन मिल गया। ये डेरिवेशन मैं नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर बताऊंगा, ठीक है, नेक्स्ट वीडियो में ये डेरिवेशंस बता दूंगा, ठीक है। तो S equal to W G upon E, और इसमें ये वैल्यू पुट की है 0.08 वाटर कंटेंट का, 2.6 स्पेसिफिक ग्रेविटी है और 0.6 वॉइड रेशियो है, ये वैल्यू पुट की है। मेरी वैल्यू कितनी आई, 0.3466, तो इसको 100 से मल्टीप्लिकेशन कर दिए तो 34.66 इसकी डिग्री ऑफ सेचुरेशन आ गया। अभी आगे बोला है कि सैचुरेटेड डेंसिटी और सबमर्ज डेंसिटी फाइंड आउट करना है। तो सैचुरेटेड डेंसिटी का फॉर्मूला ये आप देख रहे हैं, ठीक है, सैचुरेटेड डेंसिटी का फॉर्मूला यहाँ पर देख रहे हैं। और देखो एक कोई अगर आ, मैं इसके आ, लास्ट वाला जो इसका ये चैप्टर ये चैप्टर का जो लास्ट है ना, कि मैंने ड्राई डेंसिटी का बोला था कि फॉर्मूला डिराइव करके बताऊंगा, तो एक अगर बल्क डेंसिटी का मिल गया ना, तो देखो बल्क डेंसिटी के बेस पे सैचुरेटेड डेंसिटी सबमर्ज डेंसिटी दोनों मैंने इसके प्रीवियस वीडियो देखो कि कैसे फॉर्मूले बनाए, ये वाला फॉर्मूला कैसे आया, सबमर्ज वाला फॉर्मूला कैसे आया, ये कॉन्सेप्ट मैंने पहले बता चुका हूँ, ठीक है। तो आगे का ड्राई डेंसिटी का मैं डेरिवेशन कराऊंगा, सहवाग वाला जो S into S into E equal to W G वाला जो है वो चीज़ें भी मैं डिराइव करके बताऊंगा, उसके बेस पे बाकी सब डिराइव आप खुद भी कर लोगे, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे देख लेते हैं सैचुरेटेड डेंसिटी का फॉर्मूला क्या है, जी प्लस ई ब्रैकेट में rho W upon one plus E. देखो बल्क डेंसिटी का फॉर्मूला क्या होता है, ये बल्क होता है, क्या होता है, G plus S into E rho W upon one plus E, ठीक है। यहाँ पर बोला है सैचुरेटेड डेंसिटी मतलब एस की वैल्यू क्या हो जाएगी वन, अब वन हो जाता है तो G plus E into rho W upon one plus E हो जाता है, ठीक है। ड्राई डेंसिटी में क्या होता है, एस की वैल्यू जीरो होती है, मतलब ये पूरी वैल्यू जीरो हो जाती है, तो G rho W upon one plus E हो जाता है। तो बल्क डेंसिटी से भी याद रखेंगे तो आगे का अच्छे से आप कर लेंगे, ठीक है। तो चलिए ये फॉर्मूले में वैल्यू पुट कर देंगे। सैचुरेटेड डेंसिटी में 2.6 प्लस 0.6 और रो डब्ल्यू की वैल्यू यहाँ पर भी देखिए कि रो की वैल्यू पे ही डिपेंड है। रो की वैल्यू अगर आप जिस यूनिट में पुट करते हो, ड्राइड ये यहाँ पे डेंसिटी की जो सैचुरेटेड डेंसिटी है उसकी यूनिट उसी में लिखोगे। तो यहाँ पे वन पुट किया मतलब ग्राम पर सेंटीमीटर क्यू है, इसलिए इसकी सैचुरेटेड डेंसिटी ये आई है, ठीक है। कैलकुलेशन तो करने आना चाहिए, फॉर्मूला याद रखना है, ठीक है। बार बार अगर आप कैलकुलेशन करते हो ना तो आपको ऑटोमेटिक याद हो जाएगा, ठीक है। और आपको पता है कि सबमर्ज डेंसिटी का फॉर्मूला क्या होता है। सबमर्ज डेंसिटी का फॉर्मूला होता है saturated density minus water density. Water की डेंसिटी सैचुरेटेड डेंसिटी में से माइनस कर देते हैं तो सबमर्ज डेंसिटी मिल जाती है। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि मैंने सैचुरेटेड का टू और वाटर की डेंसिटी वन होती है, माइनस किया तो सबमर्ज डेंसिटी यहाँ पर वन मिलकर मिल गई, ठीक है। तो इस तरीके से आप क्वेश्चन करेंगे और ऐसे क्वेश्चंस अगर करते हैं तो मैं आशा करता हूं कि आपको आसानी से हर क्वेश्चन समझ में आ जाएगा, ठीक है। जैसे मैंने यहाँ पे बताया था कि ये क्वेश्चंस भी पूछा है, देखो समर 2018 में ये क्वेश्चन पूछा है। जीटीयू के सॉइल मैकेनिक्स का पेपर उठाओ और उसमें देखो ये समर 2018 में ये क्वेश्चन पूछा है, ठीक है। ऐसे रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चंस आए होंगे, बस फॉर्मूला याद रखो, फॉर्मूला लिख लो। मैंने पहले भी टेक्निक बताया है, मेरा मुंह मत देखो, मैंने पहले भी टेक्निक बताया है कि एक चार्ट पेपर ले लो और चार्ट पेपर पे आपने क्या कर देना है, जितने फॉर्मूले हो रहे हैं चैप्टर वाइज फॉर्मूले को लिख लो, चैप्टर वाइज फॉर्मूले को लिख लो। और जितनी बार अभी घर पे हो, लॉकडाउन का समय है, तो आप वो बार बार उसको देखो, ऑटोमेटिक चैप्टर वाइज आपको फुल कॉन्सेप्ट याद हो जाएगा। हर पॉइंट को आप लिख लो, ठीक है। पॉइंट को लिखे रहोगे तो पॉइंट के बेस पे आपको कॉन्सेप्ट तो यहाँ पर मैं सिखा ही रहा हूँ, कॉन्सेप्ट यहाँ से लर्न कर लो और रिवाइज करो अपने मन में उस चार्ट पेपर को देख के, कि ताकि आपको फॉर्मूले के साथ साथ सभी पॉइंट याद रहें, ठीक है। तो नेक्स्ट वीडियो में मैं डिराइव करके बताऊंगा कि किस तरीके से S into E equal to W G आता है, किस तरीके से ड्राई डेंसिटी का formula dry density equal to G into rho W upon one plus E आता है। ये नेक्स्ट, अ, अगले वीडियोज में आपको मिलेंगे, तो देखते रहिए। और अपने फ्रेंड जो दोस्त हैं, मित्र हैं, जो प्रिपरेशन कर रहे हैं, तैयारी कर रहे हैं सॉइल मैकेनिक्स में, आ, उनके, आ, वीक हैं, ठीक है, तो वो उनके लिए ये रामबाण की तरह काम करेगा। तो देखते रहिए और अपने आप को बेस्ट बनाते रहिए। Thank you for watching this video.